चत्रपती शिवाजी महराज की आयतियासिक धरोर माने जाने वाले गड़ किलों की जानकारी आज की युवापीडी को हो इस उद्देश से रोटरी क्लोब ऑफ उल्वे नोड पन्वेल संराइज और सह्याधरी फाउंडेशन सावंत वाडी द्वारा कीले निर्मान प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था जिसमें शामिल बच्चों ने आयतियासिक कीलों की मनलुभावन प्रतिक्रितियां बना कर चत्रपती शिवाजी महराज के इतिहास को ताजा किया चत्रपती शिवाजी महराज ने जब हिंदवी स्वराजय का निर्मान किया तो स्वराजय की सुरक्षा के लिए उन्होंने अनेक कीले दुर्ग एवंगड़ों का निर्मान किया जिनकी तटबंदी और बुर्जों की विशेष्टा से आज भी लोग अचमभीत रह जाते हैं शिवाजी महराज की युद्धनिती का हिस्सा बने इन कीलों की धरोहर को आज की पिढ़ी समझ पाएं और महराज के इतिहास से आज की पिढ़ी अवगध हो इस उद्धेश्चर से दिवाली के दिनों में कीले निर्मान प्रतियोगीता अयोजित की जाती है ऐसे ही कीले निर्मान प्रतियोगीता उलवे नोड़, पागोटे और सावन्तवाडी में अयोजित की गई थी रोटरी क्लोब आफ उल्वेनोड एवं रोटरी क्लोब आफ पन्वेल सन्राइज के माध्यम से पागोटे और उल्वेनोड में किले निर्मान प्रतियोगिता आयोजित की गई थी जिसका रोटरी क्लब के सदस्यों ने परिक्षन किया हाला कि प्रतियोगीता का नतीजा अभी घूशित नहीं हुआ है परंतु बच्चों ने शिवकालिन कीलों की प्रतिकृतिया बना कर अपनी कलपकता का परीचे दिया है हुआ हुआ है झाल झाल वही सावंतवाड इस्थित सह्याद्री फाउंडेशन के मध्यम से भी कीले निर्मान प्रतियोगिता अयोजित की गई थी जिसमें शामिल प्रतिभागी बच्चों ने अपने अंदर की प्रतिभागा परीचे देते हुए चत्रपती शिवाजी महराज के इद्यास को ताजा करने का प्रतिन किया है चत्रपती शिवाजी महराज की जोई चत्रपती शिवाजी महराज की जोई मुझा था